हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam HELPER में। मैं हूं आपका दोस्त फ्यूचर HELPER। तो यार इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके कमेंट्स और मेरे आंसर के बारे में। बहुत से स्टूडेंट्स का डाउट आ रहा था कि सर ये देखिए, मतलब आपको दिख रहा होगा, मैंने स्क्रीनशॉट भी लगा दिया है कि सर मुझे पासवर्ड नहीं मिल रहा है, लैंग्वेज चूज़ नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, मतलब जो टाइपिंग है वो कैसे होगी, एक्यूरेसी कितनी चाहिए, बैक स्पेस अलाउड है या नहीं है, ठीक है, मेरे मार्क्स कितने, तो ये सारे बहुत सारे जो हैं स्टूडेंट्स के जो कमेंट्स हमने लिए हैं तो उनको हम जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और Nvs से जुड़ी पल पल की अपडेट या कोई भी अदर एग्जाम से जुड़ी पल पल की अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, मैं इस वीडियो में आपके जो देखिए मैंने ये कमेंट लिए हुए हैं, यहाँ से मैं आपको एक एक करके आपके जो कमेंट है वो सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। अगर आपके फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप ये देखिए मेरा जो इंस्टाग्राम चैनल है वहाँ पर जाइए, वहाँ पर आपको जो ये नाम लिख रहा होगा The Exam HELPER लिख के सर्च मारिए, वहाँ पर मुझे फॉलो कर लीजिए, ठीक है। और वहाँ पर मुझे आप अगर आपका यहाँ से भी डाउट क्लियर नहीं होता है तो वहाँ पर आप मुझे पर्सनली मैसेज कर दीजिए, मैं आपके जो है डाउट को जो है हल करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो आप इंस्टाग्राम फॉलो कर लीजिए। तो चलिए मैं एक एक से आपके कमेंट ले चलता हूँ और लास्ट में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि मैं आ, किस तक किस बेसिस पे कह रहा हूँ कि जो टाइपिंग होगी आपकी स्क्रीन टू स्क्रीन होगी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। मेरे पास एक सत्रह का मुझे एडमिट कार्ड मिला है, उस पर साफ साफ लिखा है कि जो टाइपिंग होगी आपकी ऑनलाइन होने वाली है, ठीक है। तो चलिए मैं आपके पहले कमेंट्स पढ़ लेता हूँ, ठीक है। तो मैं जूम कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये उन्होंने लिखा है कि अंकित बघेल जी लिखते हैं कि सर एक्यूरेसी कितनी लेती है, ठीक है। और एक और इनका जो है क्वेश्चन है कि ये देखिए हिंदी टाइपिंग वालों को किस फॉन्ट में टाइपिंग करनी है, मंगल फॉन्ट, कृतिदेव डाउट करें। तो सबसे पहले मैं एक्यूरेसी की बात करूँ, ठीक है। मैं एक्यूरेसी बता दूं, एक्यूरेसी आपकी जो होना चाहिए लगभग 90 प्लस आपकी एक्यूरेसी जो है बिल्कुल होनी चाहिए, तभी आप क्लियर इसे कर पाएंगे। वैसे एक्यूरेसी इसमें मांगी नहीं गई है, फिर भी 90 प्लस होगी तो ही आप मतलब देखिए जो टाइपिंग होती है, अगर आप thirty word plus minute thirty word per minute से ऊपर अगर टाइपिंग करते हैं तो आपकी जो एक्यूरेसी है वो ऑटोमेटिकली 90 प्लस हो जाती है। अगर आप उससे नीचे करेंगे ना तो आपकी टाइपिंग स्पीड गिर जाएगी। आपकी जो एक्यूरेसी है वो टाइपिंग स्पीड पर मैटर करती है। आपकी जितनी ज़्यादा स्पीड होगी एक्यूरेसी भी उतनी ज़्यादा बेटर होगी, ठीक है ना। तो आप ये ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये डाउट हो गया। दूसरा है कि हिंदी वालों को टाइपिंग किस पर करना होगी, तो मैं बता दूँ, चलिए मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। तो हिंदी की जो टाइपिंग होगी वो आपका मंगल फॉन्ट होगा, जो कि आजकल ज़्यादा बहुत ज़्यादा फेमस है, सभी जगह यही यूज़ होता है। रेमिंगटन गेल कीबोर्ड पर होगा, ठीक है, रेमिंगटन गेल कीबोर्ड पर होगा, ठीक है, इस पर होगा, ठीक है। तो आपके दोनों डाउट क्लियर कर दिए। चलिए हम और पढ़ लेते हैं, ठीक है। अब देखिए सर जी लैंग्वेज कैसे सेलेक्ट करें, मुझे हिंदी टाइपिंग आती है मंगल फॉन्ट पर, सर क्या फॉन्ट भी जो है सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, हिंदी मिनट की टाइपिंग होगी, प्लीज़ कन्फ्यूजन, कितने मिनट की टाइपिंग होगी। तो देखिए 10 मिनट का ड्यूरेशन आपका होगा टाइपिंग का, ठीक है, 10 मिनट से ज़्यादा की नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि लास्ट ईयर भी दस, दस मिनट की ही हुई थी, जो लास्ट मतलब प्रीवियस में जो हुआ था एग्जाम 2018 में उसमें, ठीक है।
मंगल फॉन्ट पे ही होगी, रेमिंगटन गेल पे, ठीक है ना, रेमिंगटन गेल पे होगी, ठीक है। वहाँ से आप और टाइपिंग सेलेक्ट करने के लिए मैंने आपको वीडियो बताई है, ठीक है। और लेते हैं हम कमेंट। देखिए देखिए इन्होंने बोला कि सर प्लीज़ टाइपिंग पर टेस्ट पर भी एक वीडियो बढ़िया सी बनाई, तो बिल्कुल मैंने आपको बता दिया था एक वीडियो जो इससे प्रीवियस डाली थी, सब डिटेल मैंने आपको बताई है, बैकवर्ड वगैरह सब मैंने इसमें बताया है, ठीक है। फिर भी आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि बैकवर्ड जो है बैक स्पेस अलाउ है नहीं, तो बैक स्पेस जो बिल्कुल आपको अलाउ है, आप कहीं से भी मतलब आपने पूरा पैसेज भी अगर पूरा ऐसे मान लीजिए पूरा पैसेज टाइप कर लिए तो आप यहाँ पर कर्सर ले आइए, इसको भी हटा दीजिए, यहाँ पर ले जाइए, इसको हटा, किसी को भी हटा सकते हैं, ठीक है। बट ये आपके लिए नुकसानदायक होगा क्योंकि इससे एक्यूरेसी ख़राब होती है, ठीक है, और आपकी टाइमिंग है वो भी स्पीड भी गिर जाती है, ठीक है। देखिए एक और क्वेश्चन इनका कि हिंदी टाइपिंग में कौन सा, ऊपर बता दिया है मैंने, टाइपिंग हार्ड कॉपी से होगी या सॉफ्ट कॉपी से, तो सॉफ्ट कॉपी से होगी, ठीक है। अब चलिए हम नेक्स्ट कमेंट ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए पी के सिंह लिखते हैं सर बैक स्पेस जो है बैक स्पेस काम करेगा नहीं, तो बिल्कुल बैक स्पेस काम करेगा। ये लिखते हैं कि कोई बताओ यार, वीर शिवाजी हैं, बताओ यार password user ID and password क्या डालना है। तो मैं बता दूं आपको, जो जब आपने फॉर्म भरा होगा वहाँ पर जा आप देखेंगे तो Nvs करके एक नंबर लिखा हुआ कुछ सात से आठ नंबर का, ठीक है। आप देखिए जब आपने फॉर्म भरा वो वाला लीजिए, और नहीं तो आप एडमिट कार्ड पे भी देखेंगे तो वहाँ पे भी दिख जाएगा। ये नंबर डालिए और उसके बाद आपको एक पासवर्ड भी दिया हुआ जब आपने ऑनलाइन फॉर्म भरा हुआ। अगर अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो वहाँ पर एक फॉरवर्ड पासवर्ड करके आता है, उसे आप क्लिक कर दिए, वहाँ से आप फिल कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। ये देखिए सर एक्यूरेसी इनको हमने बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम कमेंट पे, ठीक है। ये ज्योति तोमर जी लिखती हैं सर आपके मार्क्स कितने हैं। मेरे मार्क्स मैं बता दूं मेरे मार्क्स अच्छे खासे हैं और मेरी रैंक भी अच्छी खासी है। मेरी कैटेगरी में जितनी वैकेंसी है उनसे कम ही मेरी रैंक है, ठीक है। तो मेरा मतलब बहुत ज़्यादा चांस है, ठीक है। इसके बाद ये लिखते हैं हमारे दिनेश सिंह कि सर सोलह सितंबर को typing test क्वालिफाई और नॉट क्वालिफाई का कंफर्म हो जाएगा नहीं, तो बिल्कुल आपका आपने जैसे ही टाइपिंग दोगे तो आप वहाँ पर मतलब आपको पता चल जाएगा कि स्पीड कितनी आ रही है। अगर तीस से नीचे आई तो आप नॉट क्वालिफाइड इंग्लिश में, पच्चीस से नीचे आई हिंदी में तो नॉट क्वालिफाइड, सीधी सीधी बात है। तो वहीं आपका फैसला हो जाएगा, ठीक है। अगर आप टाइपिंग निकाल देते हैं तो आपके चांसेस हैं सेलेक्ट होने के, अगर टाइपिंग नहीं निकालते हैं तो आपके बिल्कुल चांस नहीं है, ठीक है। इसके बाद बैक बैक स्पेस ये हमने बता दिए, ये बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर और देख लेते हैं हम, ठीक है। तो ये तो हो गए हैं, चलिए और हाँ इसमें देख लेते हैं। मोहित देसवाल लिखते हैं कि सर आपने टेस्ट दे रखा है, तो मैंने ये वाला टेस्ट तो नहीं दिया है सर, मुझे इन्फॉर्मेशन जो सोर्सेज से मिली है उसका टेस्ट जो है आपका ऑनलाइन ही होगा, ठीक है। और मैंने बाकी जो अदर एग्ज़ाम होता है जैसे एमपी में सीपीसीटी होता है वो वो वाला दिया था, उस पर भी स्क्रीन टू स्क्रीन होता है और दस मिनट की ही मांगते हैं, वो मैंने क्वालिफाई कर रखा है दो बार, ठीक है। तो वो मैंने दे रखा है, ठीक है। बहुत से मतलब मैं टाइपिंग भी करते रहता हूँ, ठीक है, इसलिए, ठीक है। और और हम देख लेते हैं लैंग्वेज कौन सा सही होगा, ये लिखती हैं आयुषी कुमारी। तो लैंग्वेज मैं बता दूं, लैंग्वेज कोई सा भी सही है जिसमें आपकी टाइपिंग बेस्ट है आप वही चुनें, क्योंकि अब टाइम नहीं है, सिर्फ एक महीना आपके पास बचा है, अब आप छेड़खानी मत कीजिएगा, ठीक है। जिसमें आप पहले से करते आ रहे हैं वही कीजिए, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं, ठीक है। और देखें तो ये प्रगति गौतम जी लिखती हैं सर मुझे स्किल टेस्ट लैंग्वेज का ऑप्शन क्यों नहीं दिख रहा है, प्लीज़ हेल्प। तो देखिए अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैंने आपको वीडियो बताया, बिल्कुल एक एक चीज़ उसमें बताई है। आप कुछ मिस्टेक कर रहे होंगे तो आप वहाँ से देख लीजिए। अगर आप फिर भी नहीं समझ में आता है तो बिल्कुल मैंने इंस्टाग्राम बता दिया, आप वहाँ पर जाइए, मैं वहाँ पर आपको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। इसके बाद ये तो है, ठीक है, आ, ये हो गया, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखा दूँ। ये देखिए ये मेरे पास 2017 का कहीं से मुझे मिला है, जो है आपका देखिए एलडीसी स्टोर कीपर के लिए typing test, ठीक है, ये करके ये एडमिट कार्ड है, उसका ऊपर का मैंने छुपा दिया, ठीक है। यहाँ पर देखिए कौशल परीक्षा कंप्यूटर पर लिया जाएगा, साफ साफ लिखा है कंप्यूटर पर लिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए नीचे लिखा है typing test की गति केवल योग्यता परीक्षा और टाइपिंग कौशल परीक्षा में आने वाले उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन चरण के दौरान टाइपिंग कौशल परीक्षा के लिए चुनी तीस वर्ड पर मिनट और पच्चीस हिंदी, ठीक है। यदि कोई उम्मीदवार कौशल परीक्षा क्वालिफाई करने में विफल रहता है तो विस्तृत विज्ञापन में उल्लिखित उनकी उम्मीदवारी खारिज कर दी जाएगी, ठीक है। एक स्टूडेंट पूछा था कि हमें आ, पता, नाम मैं भूल गया उनका, मैं बता देता हूँ एक बार फिर से, ठीक है। तो साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पर, एक मिनट, हाँ दिनेश जी ने पूछा सर सोलह को क्वालिफाई टेस्ट नहीं हो जाएगा या नहीं होगा, पता चलेगा या नहीं। तो बिल्कुल यहाँ पर देखिए लिखा है कि यदि आप जो है टाइपिंग करने में विफल हो जाते हैं, साफ साफ लिखा हुआ है, तो आप जो है खारिज कर दी जाएगी वहीं से, ठीक है ना, साफ साफ लिखा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये तीस वर्ड पर minute Hindi English L D C store keeper, ठीक है। और देखिए और दिखाता हूँ, यहाँ देखिए मॉक जो परीक्षा है दस मिनट, देखिए ड्यूरेशन दिया हुआ है दस मिनट की आपको दी गई है, ठीक है। एक बार टाइपिंग पूरा करने के बाद उम्मीदवार को सलाह दी जाती है कि फिर से टाइपिंग ना करें, ठीक है, फिर से टाइपिंग ना करें, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगर अतिरिक्त समय उपलब्ध है तो उम्मीदवार टाइप स्क्रिप्ट की जांच करने और सुधारने के लिए समय उपयोग कर सकता है, यानी कि आप बैक स्पेस अलाउड कर सकते हैं, साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है ना। इसके बाद ये आप देख लीजिएगा जो भी है, ठीक है, बाकी जो कोई काम की डिटेल नहीं है, ठीक है। तो यही था, ठीक है। और अगर फिर भी आपके कोई डाउट रह गए तो बिल्कुल आप आइए, इंस्टाग्राम पर स्वागत है आपका, फॉलो कर लीजिए मुझे और पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।